नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रो सुभाष शर्मा lal kitab के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं राहु के मंदे होने की निशानियां और राहु क्यों मंदा होता है, क्या-क्या ग्रह स्थिति ऐसी होती है कि राहु को जो मंदा कर देती है, बुध और राहु का क्या कनेक्शन है कि जब बुध अच्छा हो तब राहु भी अच्छा होता है, राहु के दुश्मन ग्रह कौन-कौन से हैं, कब राहु अपने दुश्मन ग्रहों के साथ कुछ स्पेसिफिक घरों में आने की वजह से मंदा हो जाता है, हम इन जनरल कैसे पता लगा सकते हैं कि राहु हमारा मंदा है कि नहीं। इन सब जानकारियों को लेकर आज मैं आपके सामने आया हूं। तो आज हमारी चर्चा रहेगी राहु के हालातों को जानने के बारे में। तो जैसा कि हम जानते हैं कि बुध हमारी जो है सामाजिक ज्ञान, हमारा जो दुनियावी ज्ञान है उसको दर्शाता है कि हमारा दुनियावी ज्ञान क्या है, हम लोगों से कैसे बात करते हैं, हमारी इंटेलिजेंस कैसे काम करती है, हमारा दिमाग कैसे और जुबान कैसे लोगों के सामने निकलती है, कैसे हम जुबान के जरिए लोगों से बात करते हैं। पर राहु का भी साथ इसके बुध के कनेक्शन आता है, क्योंकि जो राहु है हमारा जन्म जन्मांतरों का जो ज्ञान हमने हासिल किया है, जो हमारे अंदर सूझबूझ और चुस्ती चालाकी और जो, जो हमारे दिमागों की लहरें हैं उस पर जो है राहु का कब्जा होता है। यानी कि इंसान कितना जीनियस है, उसके अंदर आविष्कारक क्षमता कितनी है, ये राहु से ही पता लगती है। अब ये हमने चीज़ें समझी कि बुध और राहु, देखिए एक तरह से ये दोनों तो मित्र हैं, क्योंकि शनि, बुध, केतु ये तीनों के तीनों राहु के मित्र ग्रह होते हैं। अब मित्र ग्रह हैं, पर यहाँ पर बुध और राहु का अगर कहीं पर भी मंदे घरों के साथ आपस में कनेक्शन बन गया, मान लीजिए बुध भी मंदा है और साथ में राहु भी मंदा है टेवे में, तब यहाँ पर जो है राहु और बुध आपस में एक तरह से दुश्मनाना हरकतें करेंगे इंसान के साथ और इंसान के जीवन में बुध और राहु संबंधी प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं। अब हमने समझा कि बुध के और राहु के और साथ में शनि के, केतु के आपस में एक साथ होने पर अगर इनमें से कोई भी ग्रह एक साथ होगा तो यहाँ पर राहु की जो स्थिति एक प्रबल होगी, राहु यहाँ पर अपने मित्र ग्रहों के साथ होगा। पर इसके साथ साथ यह भी समझना होगा कि हमारी दिमाग की लहरें यानी कि राहु कब अच्छी हैं और कब खराब हैं। जब ये कंडीशंस नेगेटिव होगी, टेबे में जब ये चीज़ें खराब होंगी, तब हमारे दिमाग की लहरें साथ ही साथ राहु से जुड़े हमारे दुनियावी ताल्लुकदार, खून के रिश्तेदार, हमारे जो है सोचने समझने की शक्ति और हमारे सुख दुख सब राहु से जो है कनेक्टेड होते हैं। अगर राहु मंदा होगा तो उसके मंदे होने की निशानियां हमको मिलनी शुरू हो जाएंगी। उसकी निशानियां क्या होती हैं कि सबसे पहले तो राहु को हमने जैसे समझा कि राहु हमारे दिमाग की जो हरकतें हैं, दिमाग में उठने वाली तरंगे हैं, दिमाग में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, वो सब का कारक राहु है। अगर किसी का भी राहु मंदा होगा तो उसको दिमागी, उसके परिवार में दिमागी खराबियां हो सकती हैं।
राहु मंदे होने की इन जनरल जो है पहचान ये है कि इंसान के हाथ के नाखून जो होते हैं वो खराब होना शुरू हो जाते हैं। इंसान के जो है दुश्मन, छुपे छुपाए दुश्मन वो पैदा होना शुरू हो जाते हैं। इंसान की चलती हुई गाड़ी में रोड़ा अटकाना ये राहु का काम होता है। इंसान के जीवन में सब कुछ सही चल रहा था पर अचानक से पता नहीं कहाँ से क्या अड़चन आई कि सब काम ही ठप हो गया। इंसान का जो है ससुराल के साथ ताल्लुक जो है वो ख़राब हो जाना, आपका अपने परिवार में, क्योंकि एक परिवार जो कंबाइंड फैमिली होती है वो भी राहु को दर्शाती है। अगर आपके परिवार में कहीं पर फूट है, आपके परिवार में कहीं पर कोई क्लेश है, आपके परिवार में जो है एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, सब कोई अलग अलग दिशा में भाग रहा है, तो ये मंदे राहु की निशानियां हैं। आपको कोई ऐसी बीमारी हो गई जिसका पता नहीं लग रहा, आपके शरीर में कोई ऐसे नुक्स पैदा हो गए हैं जिनका डायग्नोसिस करने के बाद में भी डॉक्टर पता नहीं लगा पा रहा है, तो वो भी राहु मंदे की निशानियां हैं। राहु मंदा होगा तो आपके दुश्मन, अनजाने दुश्मन और ऐसे दुश्मन पैदा होंगे, चाहे वो आपकी करियर लाइफ हो, चाहे प्रोफेशनल लाइफ हो, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो, चाहे आपका आस पड़ोस हो, आपके छुपे छुपाए दुश्मन आपकी हर समय टांग अड़ाने में वो तैयार बैठे होंगे। तो ऐसे लोग जो है दूसरों के जरिए किए गए गलत कामों से काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाता है। अब इसके साथ साथ हमें ये समझना है कि राहु मंदा कब होता है। राहु की केतु की पोजीशनिंग के हिसाब से ही देखा जाता है। अगर मान लीजिए केतु राहु से पहले घरों में है तब यहाँ पर राहु मंदा होगा। अगर सूर्य और शुक्र की युति आपके टेबे में है तब राहु मंदा होगा। सूर्य और शनिचर, सूर्य और शनि अगर मान लीजिए आपके टेबे में है तो ये मंगल बद होगा और साथ में मंदे स्वभाव का राहु होगा, जो कि आपका राहु मंदा कहलाएगा। ऐसे लोग जिनकी टेबे में राहु कहीं पर भी मंदा होता है तो ऐसे लोग ज़्यादातर जो है दक्षिण मुखी मकान में रहते हैं। दक्षिण मुखी कहीं ना कहीं उनके मकान में कनेक्शन जरूर आता है और ये मंदे राहु की ही निशानी होती है। अब जैसा कि lal kitab के अनुसार आप जानते ही हैं कि मंदे बुध और राहु का कनेक्शन हो तो जेल खाना, पागल खाना या वीराना, ऐसी बातें लिखी गई हैं। तो ये सब इन जनरल जो बातें हैं, यानी कि आपकी हेल्थ खराब होगी, आपको जो है जेल खाना, आपको दिमागी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, आप वीराने यानी कि आप जो है कहीं ऐसी जगह घर छोड़ के भाग सकते हैं, कहीं आपके परिवार में दिक्कतें रह सकती हैं, आपका बिछोड़ा हो सकता है परिवार से, आप कहीं ऐसी जगह रह सकते हैं जहाँ पे आपको कहीं पर कोई भी सपोर्ट ना मिलती हो। ये सब चीज़ें होती हैं। अगर मान लीजिए आपके टेबे में बुध खाना नंबर तीन में है, खाना नंबर आठ में है, खाना नंबर नौ में है या खाना नंबर बारह में है, और साथ ही साथ राहु अगर खाना नंबर एक में है, खाना नंबर पाँच में है, सात में है या आठ में है या बारह में है, तब ऐसे केस में राहु भी और बुध भी दोनों के दोनों मंदे हुए बताए हुए घरों के अनुसार, तो ऐसे केस में इंसान के जीवन में प्रॉब्लम्स आती ही रहती हैं। और इन सब चीज़ों से बचने के उपाय अगर हम बात करें तो उपाय क्या होते हैं? उपाय में यहाँ पर चंद्र की मदद ली जाती है। तो ऐसे केस में आप चावल जो होते हैं दूध से धो के उनको कहीं पर वीराने जगह में जाके दबा के आएँ। अगर आपके टेबे में बुध और राहु दोनों के दोनों मंदे हैं, बुध और राहु मंदे होने के एवज में आपको जो है फौलाद अपने शरीर पर धारण करना है। इसके साथ आप जो है लोहे का कड़ा आप पहन सकते हैं या फिर जो है फौलाद का छल्ला जो कि बिना कट बिना टांका बिना जोड़ का हो, आप अपनी छोटी उंगली या फिर मध्यमा उंगली में धारण करके रखिए। यहाँ पे शनि की सपोर्ट लेकर हम जो है बुध और राहु के कनेक्शन को यहाँ पर जो मंदे हो रहे हैं उनको सही करेंगे, क्योंकि हमेशा देखिए ये लॉजिक है कि हमेशा कोई ग्रह मंदा होता है, कोई खराब होता है, तब हम उसके मित्र ग्रह की सपोर्ट लेते हैं। अगर शनि चुस्ती चालाकी है तो उसका मित्र भी बुध है, शनि के एजेंट भी राहु हैं। तो यहाँ पर हमने बुध और राहु को सही करने के लिए शनि की वस्तु यानी कि फौलाद की मदद लेकर हमने यहाँ पे शनि के जरिए राहु और बुध को सही किया। और उसके साथ साथ हमने जो चावल धोके वीराने में दबाए वह उससे हमने चंद्र की मदद लेकर यहाँ पर बुध और राहु जो कि दोनों मंदे थे उनको सही करने के उपाय किए। अब इन जनरल हम बात कर लेते हैं कि राहु आपके जीवन में कब तक प्रॉब्लम देगा। देखिए राहु की मियाद जो है बयालीस वर्ष। अगर आपका राहु टेबे में मंदा है तो इंसान जो है राहु से संबंधित प्रॉब्लम्स झेलता रहेगा। जैसे कि मैंने बताया कि अनजाने डर, वहम, दिमागी खराबियां, उसके दुश्मन, उसकी चलती गाड़ी में रोड़ा अटक जाना, उसके कारोबार मंदे हो जाना, घर में कोई दिमागी स्थिति की जो है प्रॉब्लम्स हो, किसी को दिमागी न्यूरोलॉजिकल कोई डिसऑर्डर्स हो और साथ ही साथ उसके एक्सीडेंट्स हो, उसके दुश्मन बहुत ज़्यादा हो, उसको बीमारियां ऐसी हो जिनका पता ना लग पा रहा हो, उसके चलते चलते काम अचानक से बंद पड़ जाना, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां शुरू करी और अचानक से बंद पड़ गई किसी कारणवश, ये सब मंदे राहु की निशानी है। और बयालीस वर्ष तक जिस इंसान ने ये सब चीज़ें झेली या वो झेल रहा है इनसे संबंधित, तो वो समझ जाए कि उसका राहु मंदा है और राहु मंदा है तो उसको ज़रूर से ज़रूर उसको उसके उपाय करने होंगे। अब इन जनरल उपाय करें, क्योंकि देखिए हर एक की कुंडली हर एक के पास नहीं होती है। कई लोग ऐसे भी हैं जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ और बाकी चीज़ें पूरी ज्ञान ही नहीं है। तो आप उनसे संबंधित यानी कि पहले तो आप लक्षण पहचानें कि आपको क्या यही लक्षण मिल रहे हैं कि आपका राहु मंदा है। अगर आपका राहु मंदा है और आपको लक्षण आपके बिल्कुल मैच हो रहे हैं, तब इस केस में जो है आप चंद्र की मदद लीजिए, फौलाद फौलाद यानी कि शनि की मदद लीजिए और साथ ही साथ राहु को काबू रखने के लिए आप जौ लीजिए, एक मुट्ठी जौ लीजिए, जौ को आप गौमूत्र से धोइए, लाल कपड़े में बांधिए और घर में घर पे कहीं पर भी आप ईंट पत्थर के नीचे उसको दबा के रखिए। इसके पीछे लॉजिक ये है, जौ कारक वस्तु है राहु की और जो है लाल कपड़ा और गौमूत्र, इससे जो है राहु कंट्रोल में रहेगा। लाल रंग जो है मंगल का होता है, क्योंकि मंगल ही राहु को कंट्रोल करता है। मंगल के दायरे में हमने जो है राहु को बांधा और वजन के नीचे दबा के उसको रख दिया ताकि आपका राहु कंट्रोल में रहे। इसके साथ साथ आप गौमूत्र से जो है कुल्ला करते रहें और अपने ससुराल के साथ संबंध ना बिगाड़ें, अपने कपड़ों को सही रखें, अपनी खुराक को सही रखें। राहु की मंदी खुराक और उसके गंदे मंदे चाल चलन से आप दूर रहें तो और साथ ही साथ जो है ससुराल वालों के साथ ना बिगाड़ें, ससुराल वालों के साथ ना कोई केस वगैरह इन झंझटों में पड़े, मुकदमे वगैरह कानूनी दाव पेच में आप पड़ेंगे तब यहाँ पर राहु आपका मंदा ही होगा। कोई अपंग व्यक्ति है तो उनकी आप सेवा करते रहें, उनको कुछ खाने पीने को देते रहें, क्योंकि कोढ़ी और अपंग जो हैं यहाँ पर जिनको कोई कोढ़ वगैरह हो, शरीर में कोई दिक्कत नुक्स वगैरह हो, उनके अंगहीन वगैरह हैं, तो उनकी आप मदद करके जो है राहु के मंदे प्रभावों से बच सकते हैं। राहु के मंदे प्रभावों की एक और निशानी होती है कि राहु जो है पूरा काला कुत्ता दर्शाता है, उसका कारक जो है राहु का पूरा, यानी कि पूरा का पूरा जो कुत्ता ब्लैक होगा वो राहु का कारक होगा। और आपके परिवार में कहीं पर कई लोग कुत्ता वगैरह रखते हैं, अगर वो काला कुत्ता आपने रखा और वो मर गया या फिर गुम हो गया तो आप समझ लीजिए कि आपका राहु मंदा है। तो आपके मंदे राहु के असर के विपरीत प्रभाव आपके परिवार पे पड़ने शुरू होंगे। आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि हम कुछ खाते हैं, कुछ पहनते हैं, कुछ करते हैं तो हमारे साथ कुछ ना कुछ घटनाएं होती हैं। इन सब घटनाओं के पीछे हमारे ग्रह जिम्मेवार होते हैं। हमारे जो ग्रह अच्छे होते हैं, हम उनसे संबंधित कोई काम करते हैं तो हमको अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। अगर हमने किसी से कोई चीज़ ले ली या किसी को कोई चीज़ दे दी, कोई कुछ समय में दे दी, कुछ स्पेसिफिक टाइम में दे दी, हमने कहीं पर किसी के घर चले गए या फिर कुछ भी हो, एक शगुन की बात होती है कि आपके साथ वो चीज़ें आपके लाइफ में कुछ गलत चीज़ें होनी शुरू हो जाती हैं। आपको अंदाज़ा लग जाता है कि मैंने ये काम किया था तो मुझे ये प्रॉब्लम हो गई। तो यही सब चीज़ें समझिए कि हर एक ग्रह और हर एक चीज़ जो है आपस में ग्रह से ताल्लुक़ है। अगर मान लीजिए आप कोई काम करते हैं तो उससे ग्रह संबंधित होता है। अगर मान लीजिए वो ग्रह मंदा है आपका और आपने उससे संबंधित कोई गलत काम, उल्टा काम कर दिया, तो उसका उल्टा प्रभाव आपको मिलना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को इस वीडियो पोस्ट में कुछ नई जानकारी मिली होगी और आने वाली पोस्ट में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।